हे गाईज इस सदात है कि टेकी बफून और आज हम बात करेंगे जियो के एक बहुत ही सस्ते लापटॉप की और देखो इससे पहले वीडियो चालो आप अगर पूछो कि यह कौन सा माइक है कौन से हेटफून्स यूज करता हो कौन सा मॉनिटर है यहां फिर PC में कौन सा प्र पर अगर आपकर सकते हैं और देखो रिलाइंस जी ओने यह जो लापटॉप बना है यह बहुत-बहुत-बहुत ही चीप नहीं लेकर अफॉरडबल बहुत सकता है लापटॉप होगा इंडियन मार्केट के लिए मुझे लगता है कि यह वर्क फ्रम हूम की टाइम पर निका लेकित अब वह फिस अल्मोस्ट पूरा हो चुकाई बट स्टेल यह मेरी साबसे लापटॉप बहुत ही जादे यूसफुल अब बहुत ही टेकनिकलटी इस हो सकती है इस वीडियो में इसलिए आपको अगर पार्ट स्किप करने हो तो फिर वह आप कर सकते हैं लेकिन सबसे तो रहाँ स्नापड्रागन 6665 होगा स्नापड्रागन 665 2019 का प्रोसेसर है यह फोन के लिए है एड इवन मुझे लगता है दस से पंदरा हजार रुपए के फोन में ऐसा प्रोसेसर यूज होता है अब यह प्रोसेसर क्या वह बताने वार हो लेकिन कैसे इंप्रूव कर सकते थ प्रोसेसर मेरे असाब से इंटल ने इनके एकुटी खरी दी थी डिलाइंस की फेस्बुक ने खरी दी थी कॉल कॉम ने भी खरी दी तो मझे लगता है इंटल और यह साथ में में एक आम प्रोसेसर बना सकते थे जैसे आपल के लापटॉप से बाट थोड़ा सस्ता वरिजन एक बहुत अच्छी टीम कलाबरेटिव एफोर्ट करके बना सकते थे अब रिलाइंस जियो बुक एक पहले भी आने वारा था उस पे भी मैंने वीडियो करके रखे टॉप राइट पे क्लिक करना उस वीडियो के लिए उसमें और भी अच्छा कम अफोड़िबल बड बहु यह सिर्फ एक कोई इन्वेस्टमेंट नहीं है कि जादा पैसे कमाने हो उसके लिए उन्होंने एक बहुत ग्रोविंग कंपरी के नाम कर दियो यह अच्छी जादा स्ट्रेटीजिक है अब इंटल का जो इन्वेस्टमेंट है जो जियो में किया है जो रिलाइंस को हिल्प क कर रहा है देखा जाए क्योंकि AMD बहुत अच्छे प्रोसेसर निकाल रहा है और अपल ने भी अभी खुद के प्रोसेसर डालना चालो कर दिये मैक में जो ओविसलिए टाइम में अभी आये नहीं है बट इंटल और एपल का जो 10 साल का रिलेशनिशिप था वह बेसिकली बॉ लगने तो उसमें जीओ का लापटॉप बहुत अच्छे से बिकेगा अब यह जो यह बहुत ही अफॉर्डबल इसमें बोला इसमें डिस्प्ले होगा वह 768 पी का होगा तो आप अल्रेडी देख सकते हैं कि यह बहुत ज्यादा अफॉर्डबल लापटॉप पे जा रहा है यह इसका यूज केस क्या है कोई स्टूडेंट हो जिसको अपना MS Word फाइल कोई प्रेजेंटेशन कोई प्रोजेक्स करने हो यह उन सब के लिए and don't get me wrong snapdragon 665 उतना खरा प्रोसेसर नहीं है बट स्टिल लापटॉप के अगर बात करते हैं तो फिर obviously उतना अचा है नहीं अब जितना हो सके इनोंने सस्ता करने की ट्राइं की है जैसे कि इनोंने samsung से अपना रान और इस टोरिज को उसे प्रोसेसर लियाए ऐस और दिस्पले वी कोई अलग ही में जगह से लिये पाइए सब टर टॉबस इंसे by 310 last practice नें ने डिसने बीट इसक और यह हैं जितना है आउ i4 लापटोप से ही करुएंगे मेसेज भी आप अब इस लापटाप से कर सकते हैं अब इसमें 4GB LPDDR4X RAM होगी, उतनी पुरा नहीं RAM नहीं है, बट सबसे newest RAM LPDDR5 है, जो आपको flagships में मिलेंगे, इसमें मुझा लगता है, LPDDR4X RAM बहुत ही साइड डील है, और इन्होंने जो 64GB का internal storage है, वो भी किया है, होपफुली 128GB का भी option हो, बट ये कोई SSD हैं, HDD नहीं है, जो आपके phone में जो memory होती है, वो memory है, और ये out of the box Android 10 support करेगा, होपफुली 11 या फिरी जब निकलेगा तब 12 भी support करेगा, बट और out of the box, अभी के लिए जिस हिसाब के leaks हैं, उसमें Android 10 support करेगा, अब क्योंकि ये Jio का laptop है, तो फिर इसमें already Jio Meet, Jio Mart, Jio ये सब already जिसको हम bloatware बोलते हैं, जो आप शायद से यूज ना करें, बट pre-loaded apps होंगे इस laptop में, जो आप शायद से delete भी करता हैं, बट 64GB internal storage में already Microsoft Edge ये सब होना चाहिए, बट Microsoft Edge नी Chrome भी बूल सकते हैं, जो आपको यूज करना हो, Microsoft Edge भी खरा ब्राउजर नहीं है, इस DNA में 2021 में, बट यह जो थोड़े बात bloatware apps है, वो इनको शायद से नहीं डालना चाहिए, I guess Jio के डाले तो समझ आता है, बट होपफुल अपने इंटर्स को लापटाप देना हो, जब वो छोड़े तो लापटाप ले फिर दूसरे इंटर्स को दे दे के वो अपना presentation प्रिपेर कर पाए, या फिर थोड़ी बहुत research यहां फिर आपको लापटाप एक बड़े से कोई display पर आपको काम करना हो, या फिर आपको meetings attend कर था 2019 में, बट क्योंकि यह पुराना पार्ट है, इनको बहुत ही अची प्राइस पर भी मिला होगा, और मेरी फेरली पुरानी है, फेरली न्यू है, तो फिर उसमें थोड़ा उनको आची डी मिल सकती हो, और डिस्प्ले भी उतना चैने, तो मुझे लगता है कि यह लापट अचीज में भी निकाल सकता है, विच वोड नॉट अट अल बी अगुड डील, अगर आपका अल्रेडी कोई बजट या ऐसा कुछ हो, तो फिर आप मुझे बता सकते हैं, मैंने इस चैनल पे बहुत जादा हिल्प के लोगों कि बजट में लापटप सजेस्ट करने की, तो फिर आप अपना बजट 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 सकते हैं, तो मैं वो भी आपको रिप्लाइ करने की पूरी ट्राइ करूंगा, अगर आपको इन जर्रल कोई भी आपके इस लापटप के बार में थो तो फिर आप डेफिनेटी मुझे कॉमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, अब और दे कि हमें ये लापटप डेइली ड्राइब करता परफॉर्मेंस भी बहुत अच्छी है, और बहुत जादे पोर्टेबल भी है, जैसे कि मैंने बूल आपको डिस्क्रिप्शन में लापटप की लिंक्स और वीडियो की भी लिंक्स मिल जाएंगी, तो वो आप चेक आउट कर स झाल